अगर गिरफ्तार हुआ मैं तेजस्वी यादव जी तो चैलेंज है। आप जितना मेरा कुंडली खंगालेंगे उससे सौ गुना ज्यादा कुंडली मैं आपका खंगालूँगा, एकदम गारंटी। और जेल से आने के बाद 180 दिन के अंदर आपकी सरकार गिरा दूँगा तेजस्वी यादव जी। तो मैं आज भी अपने बात पे अटल हूँ कि आपको जो है मुख्यमंत्री नहीं बनने दूँगा। आज भी मैं अटल हूँ। अगर आप भारत के पहले ऐसे राजनेता हैं, भारत के पूरे इंडिया के पहले ऐसे राजनेता हैं जिनके पिताजी मुख्यमंत्री रहे हैं, जिनकी माताजी मुख्यमंत्री रही हैं, तो मैं भारत का एक आम आदमी हूँ जिसका पिताजी फौजी रहा है और जिसकी माताजी हाउसवाइफ रही हैं। और आप लोगों को जलन है, आप नौवीं फेल हो गए तेजस्वी यादव जी, आपके पिताजी मुख्यमंत्री रहे फिर भी आपको पढ़ा नहीं पाए, आप पढ़ नहीं पाए। और मेरे पिताजी आर्मी में थे, मुझे इंजीनियर बना दिए। किसी भी मंच पे बुला लीजिएगा, आपसे ज्यादा नॉलेज है, आपसे ज्यादा कैपेबल हूँ मैं, आपसे बढ़िया डिबेट कर सकता हूँ। दिल्ली डेरल डेविल्स में आपने ट्राई किया, आपके पिताजी ने किसको किसको फोन किया था सबको पता है, लेकिन आप क्रिकेटर नहीं बन पाए। वहाँ पे फ्लॉप हो गए तो बिहार को फ्लॉप करने चले आए आप। वहाँ पे फ्लॉप हुए, पहले तो पढ़ाई में तेजस्वी यादव जी फ्लॉप हुए आप, फिर क्रिकेट में फ्लॉप हुए आप, फिर बिहार का मुख्यमंत्री बन के पूरे बिहार को डुबा दिए आप। सीबीआई आपके घर पे पूछताछ करने जाती है और आप केस हमारे ऊपर करवा देते हैं। का है, का है कि दीपा होली के समय में थोड़ा सा मुद्दा डाइवर्ट हो जाए। आखिर ऐसा कौन सा मजबूरी था तेजस्वी यादव जी की नौवा से आगे आप पढ़ नहीं पाए? जो आदमी नौवा नहीं पास हो पाया, दसवां में नहीं जा पाया, वो बिहार को क्या चलाएगा? जन्मदिन की बधाई देने वाले सभी भाइयों को तहे दिल से धन्यवाद। कुछ भाइयों को मैं रिप्लाई दे पाया और बहुत से भाइयों को मैं रिप्लाई नहीं दे पाया। उसके पीछे रीजन है कि फेसबुक ने लाइक कमेंट जो है वो बैन कर दिया, क्योंकि आज मैंने बहुत सारा लाइक और कमेंट किया था, बहुत सारा रिप्लाई दिया था बहुत सारे लोगों को, तो अब मैं रिप्लाई नहीं दे पा रहा हूँ। बस आप लोगों का प्यार देख के बहुत अच्छा लगा। झारखंड में लोगों ने बैनर पोस्टर लगवाया है। अमन भाई तहे दिल से धन्यवाद, हजारीबाग के हमारे अमन भाई। आराम के जो है सिंगर अभय चौबे जी जो है ब्रांड बिहार पे आज गाना रिलीज किए। और भी बहुत सारे लोग जो है ट्विटर से लेके फेसबुक तक बधाई दिए। उम्मीद नहीं था कि साध्वी प्राची दीदी का भी जो है वो संदेश आएगा, उन्होंने भी जन्मदिन का बधाई दिया ट्विटर पे और इंस्टाग्राम के माध्यम से। बहुत सारे।